गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं रोहित कुमार आज आप लोगों के साथ MTI Radar topic पे डिस्कस करने जा रहा हूँ। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था टाइप्स ऑफ रडार, जिसमें हम लोगों ने जाना दो टाइप का मेन रडार होता है, Pulse Radar और कंटिन्यूस वेव रडार। इसमें से Pulse Radar का एक टाइप बेसिक Pulse Radar का हम लोगों ने डिस्कशन किया। अब नेक्स्ट आज इस, इस क्लास में हम लोग MTI Radar के बारे में जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। MTI Radar का फुल फॉर्म होता है Moving Target Indicator Radar. जैसा नाम बता रहा है मूविंग टारगेट, ये डिटेक्ट क्या करता है, मूविंग टारगेट को डिटेक्ट करता है, या कह सकते हैं नॉन स्टेशनरी टारगेट को डिटेक्ट करता है। ये एक तरह का Pulse Radar है, ठीक है। अब क्या है कि हम जो भी मूविंग या मूवेबल टारगेट है उसको डिटेक्ट करना है, मतलब जो हमको इको रिसीव हो, जब हमको टकरा कर रिटर्न हो इको, तो हमको जो रिसीव हो वो हमको मूविंग टारगेट के कारण ही होना चाहिए। मेरा डिजायर्ड यही है, मूविंग टारगेट को डिटेक्ट करना है तो। लेकिन होता क्या है कि मूविंग टारगेट के साथ साथ, या कहिए कि नॉन स्टेशनरी टारगेट के साथ साथ स्टेशनरी टारगेट का भी इको हमको मिलता है। तो हमारा डिज-, हमारा डिजायर क्या है कि हमको नॉन स्टेशनरी का इको मिले, और हमको मिल क्या जा रहा है इसके साथ साथ इको हमको मिल जा रहा है स्टेशनरी का भी, ठीक है। तो जब हमको ये डिजायर्ड है और ये नॉट अनवांटेड सिग्नल है, या कह सकते हैं एक तरह से नॉइज है, तो जब हम स्टेशनरी के कारण जो हमको इको मिलता है उसको हम क्लटर्स कहते हैं, ठीक है, उसको हम क्लटर्स कहते हैं। क्लटर्स कैसे है, जैसे लैंड या सी के कारण हमको कोई इको मिल रहा है, तो हमारा जो डिजायर्ड है वो है क्या, नॉन स्टेशनरी या मूविंग टारगेट के कारण हमको इको मिले, लेकिन हमको उसके साथ साथ क्या मिल जा रहा है, क्लटर्स या कहो कि स्टेशनरी ऑब्जेक्ट के साथ इको मिल रहा है। तो हमको क्या करना है, एक ऐसा रडार बनाना है जिसमें सिर्फ नॉन स्टेशनरी के कारण इको मिले, क्लटर्स का यूज हट जाए। तो इसके कारण इसकी इसको बनाने के लिए हम लोग बेसिक पल्स, Pulse Radar को का इफेक्ट को जोड़ देते हैं किसके साथ, Doppler effect के साथ। मतलब Doppler effect और Pulse Radar दोनों को कंबाइन करके हम ऐसा रडार बनाते हैं, तो जो कहलाता है हमको MTI, moving target indication radar. अब क्या है कि Pulse Radar हमारा यहाँ क्या काम करेगा, पल्स सिग्नल भेजने का, और Doppler effect क्या करेगा, हमको डिस्टिंग्विश करके बताएगा कि हाँ भाई ये स्टेशनरी टारगेट है या नॉन स्टेशनरी टारगेट है, ठीक है। इन दोनों के बीच में डिफरेंस करके बनाएगा। और हमको पता है जब भी मूविंग टारगेट होता था हमेशा Doppler effect पिक्चर में आता ही है। अब कैसे आता है, अब सपोज हमारा ये यहाँ पर ही रडार है हमारा, और या तो दो ही कंडीशन हो सकता है, या तो जो टारगेट है या तो मूविंग कर रहा हो किसके तरफ, रडार की तरफ, या तो अपोजिट में, यही दो हो सकता है। तो सपोज टारगेट का के कारण हम जो यहाँ ट्रांसमिट कर रहे हैं फ्रीक्वेंसी हम मानते हैं एफ सी है, और टारगेट के कारण जो फ्रीक्वेंसी डॉपलर के कारण इफेक्ट हो, यही जो एक या तो इधर या तो उधर मूव कर रहा है, ये क्या कहलाता है, Doppler फ्रीक्वेंसी, Doppler effect. इसके कारण क्या होता है, Doppler Frequency Shift होता है, ठीक है। तो Doppler Frequency Shift मानते हैं एफ डी है, मतलब चेंज इन फ्रीक्वेंसी आएगा। तो अगर इधर मूव कर रहा है डायरेक्शन ऑफ रडार, तो हमारा जो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा दोनों, और अपोजिट डायरेक्शन कर रहा है तो डिफरेंस हो जाएगा। तो हमारे पास दो ही केस बनता है। तो वही बोल रहा है कि according to Doppler effect the frequency of the received signal will increase if the target is moving toward the direction of radar. अगर डायरेक्शन ऑफ रडार की की तरफ मूव कर रहा है तो हमारा फ्रीक्वेंसी ऐड हो जाएगा, नहीं तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। अब हम MTI Radar का ब्लॉक डायग्राम देखेंगे। तो ये पोर्शन हमारा हाई पावर एम्पलीफायर से लेकर ट्रांसमीटर मिक्सर तक, ये हमारा क्या है, ये हमारा ट्रांसमीटर सेक्शन है। और ये ये पोर्शन हमारा, ये हमारा क्या है, रिसीवर सेक्शन है। ये दोनों ऑसिलेटर है, ये भी MTI क्या है, रिसीवर सेक्शन। ये दोनों हमारा क्या है, ऑसिलेटर है, जो दोनों में दोनों का इनपुट है। देखिए रिसीवर में भी जा रहा है और ट्रांसमीटर में भी इनपुट जा रहा है। और ये डुप्लेक्सर भी हमारा क्या है, दोनों के लिए काम होता है। ये एंटीना क्या है, दोनों है, Pulse Radar है तो क्या है, यही ट्रांसमिट भी करेगा, यही रिसीव भी करेगा इको। तो हम वन बाय वन ब्लॉक समझते हैं। आप लोग कोशिश कीजिए कि यही पूरे अच्छे से कंप्लीट समझ जाइए। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये क्या है हमारा, यहाँ से शुरू है ट्रांसमीटर। तो ट्रांसमीटर मिक्सर STALO, STALO का फुल फॉर्म होता है स्टेबल लोकल ऑसिलेटर। ये क्या है, एक कैरियर फ्रीक्वेंसी जनरेट करता है जिसको हम कह सकते हैं एफ एस, ठीक है। और दूसरा है COHO, जिसको जिसका नाम है कोहेरेंट ऑसिलेटर। क्या नाम है इसका, कोहेरेंट ऑसिलेटर, कोहेरेंट ऑसिलेटर। और ये फ्रीक्वेंसी जनरेट कर रहा है I F, intermediate frequency. तो ये दोनों इनपुट, ये STALO का एफ एस और COHO का I F, हमारा इनपुट क्या है, ट्रांसमीटर मिक्सर को। और ये अप कन्वर्जन, आपको पता है मिक्सर दो कन, दो तरह का कर सकता है कन्वर्जन, अप कन्वर्जन और डाउन कन्वर्जन। अप कन्वर्जन क्या है, जो दो इनपुट होगा दोनों जुड़ जाएगा, F S plus I F. और अगर डाउन होता तो यही क्या हो जाता, घट जाता, ठीक है। तो यहाँ हमारा क्या परफॉर्म करेगा, अप कन्वर्जन। तो एक इनपुट एफ एस आया, दूसरा I F आया, तो अप कन्वर्जन ट्रांसमीटर रिसीवर का आउटपुट हमको क्या मिलेगा, ट्रांसमीटर मिक्सर का F S plus I F, इसको हम मान लिए एफ एफ वन। अब जो एफ वन हम हमारा है, यही सिग्नल हमको मॉडुलेट होगा। फिर हाई पावर एम्पलीफायर के रूप की मदद से, हाई पावर एम्पलीफायर क्या करता है, हमको ज़्यादा रेंज प्रोवाइड करता है। हाई पावर एम्पलीफायर की मदद से हम डुप्लेक्सर जब ट्रांसमीटर से कनेक्टेड होगा, हम ट्रांसमिटिंग एंटीना का यूज करके इसको भेज देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ क्या ट्रांसमिटिंग एंटीना का यूज करके हम सिग्नल, हमारे यहाँ से क्या हुआ, एफ वन ट्रांसमिट किया, यहाँ आप देख सकते हैं एफ वन ट्रांसमिट किया ट्रांसमीटर एंटीना की मदद से। अब क्या यहाँ कोई हमारा ऑब्जेक्ट है, मूविंग ऑब्जेक्ट है, जिससे टकराकर हमको इको मिलेगा। जैसे ट्रांसमिट एंटीना किया, ये क्या है, लिसन करने के लिए, इको को लिसन करने के लिए रिसीवर से कनेक्ट हो जाएगा। तो अब ये क्या है, Doppler effect यहाँ के पिक्चर है, क्योंकि टारगेट मूव कर रहा है, तो Doppler effect करने के कारण एफ वन में चेंज आएगा फ्रीक्वेंसी में, प्लस माइनस एफ डी, क्योंकि हमको नहीं पता है जो हमारा टारगेट है, मूविंग टारगेट, वो मूव कर रहा है रडार की तरफ या उसके अपोजिट। तो हम जो हमको रिसीव टारगेट, रिसीव फ्रीक्वेंसी होगा का सिग्नल वो होगा इस फ्रीक्वेंसी का, मानते हैं एफ टू इक्वल टू हमारा क्या है, F one plus minus F D, ठीक है। ये हमारा इको रिसीव हुआ, हमारा इको क्या रिसीव हुआ, F two equal to F one minus plus minus F two. और जिस डुप्लीकेट को इको इको रिसीव हुआ वो किसको देगा, लो नॉइज एम्पलीफायर को। ये क्या करता है, वीक इको सिग्नल को इन्हांस करता है या एम्पलीफाई करने का काम करता है। इसका आउटपुट हमारा क्या आया, एफ टू।
यहाँ भी एफ टू आया है आउटपुट, इससे आउटपुट क्योंकि ये सिर्फ इन्हांस कर रहा है, किसी तरह फ्रीक्वेंसी में चेंज कर रहा है, नहीं कर रहा। और ये किसको दे रहा है, रिसीवर मिक्सर को। रिसीवर मिक्सर का दूसरा इनपुट क्या है, एफ एस, STALO के थ्रू, STALO स्टेबल लोकल ऑसिलेटर के थ्रू किस दूसरा इनपुट क्या है, एफ एस। अब क्या है, जब भी हमको पता है रिसीवर में क्या हमेशा डाउन कन्वर्जन होता है, मतलब आउटपुट क्या होगा हमारा दोनों का डिफरेंस, एक तरफ एफ टू है दूसरा माइनस एफ एस है, तो हमारा दोनों का डिफरेंस आया। तो एफ टू हमको क्या पता है, F S plus I F F one plus minus F D minus F S, तो ये दोनों कट गया, तो हमारा आउटपुट क्या मिलेगा, F I F plus minus F D. तो हमारा रिसीवर मिक्सर का आउटपुट मिल गया I F plus minus I F F D. अब ये जाएगा हमको फेज डिटेक्टर को। यहाँ फेज डिटेक्टर का मेन क्या काम है कि हमको ये बता बताएगा कि जो हम सिग्नल भेजे, ये जो सिग्नल भेजे आपको पता है फेज, ये फेज भी क्या एक तरह का है, फेज और फ्रीक्वेंसी दोनों तरह का एक तरह का एंगल एंगल मॉड्यूलेशन है, है ना। एंगल मॉड्यूलेशन हम जैसे कॉस थीटा लिखते हैं, तो कॉस थीटा ही हमारा क्या है, F C T plus phi, जिसमें फ्रीक्वेंसी और फेज दोनों आ जा रहा है। तो अगर फेज डिटेक्ट करते हैं तो इसमें से फिर फ्रीक्वेंसी या फेज दोनों में से कोई भी चेंज होगा तो हमारा फेज डिटेक्शन बता देगा कि हाँ वहाँ चेंज हुआ है, ठीक है। तो हम भेजे थे क्या signal, F S plus I F, हमको रिसीव क्या हो रहा है, I F plus minus I F D, ठीक है। अब क्या है, COHO का एक इनपुट तो I F plus minus F D है और दूसरा इनपुट हमारा क्या है, I F. अब ये क्या है, दोनों में कंपेयर करेगा, फेज डिटेक्टर क्या करेगा, दोनों में कंपेयर करेगा, तो देखेगा नहीं दोनों कांस्टेंट सिग्नल नहीं है, अगर ये भी I F होता ये भी I F होता तो ये समझ जाता कि जो हमारा फ्रीक्वेंसी रिटर्न होकर आया है वो स्टेशनरी ऑब्जेक्ट से आया, वहाँ कोई मूविंग ऑब्जेक्ट नहीं है। लेकिन यहाँ क्या है, एक ये जो एक्स्ट्रा हमको F D Doppler frequency shift मिल रहा है, इससे उसको पता चल रहा है कि नहीं वहाँ मूविंग टारगेट है, ठीक है। तो इसका आउटपुट दोनों का कंपेयर करके हमको आउटपुट क्या देगा, एफ डी में। एफ डी क्या, एफ डी का आउटपुट क्या है, Delay Line Canceller को। Delay Line Canceller क्या करता है कि जो डिले है एफ डी क्या एफ डी, एफ डी क्या है, एक तरह का डिले है, उसको डिले के कारण एफ डी हमको आ रहा है तो उसको मिटिगेट करने का काम करता है, कम करने का, उसका आउटपुट हम एम टी I display को देते हैं, ठीक है। यहाँ हम लोग एक बार देख लिए। अब क्या है, हम ईच ब्लॉक डायग्राम को एज it is देखते रहेंगे कि किस तरह से काम करता है। तो यहाँ आप समझ गए होंगे तो आगे समझने में आसान है। STALO क्या होता है, स्टेबल लोकल, ये क्या करता है, carrier frequency F S generate करता है। COHO क्या होता है, ये frequency intermediate frequency I F generate करता है, ठीक है। अब दोनों ऑसिलेटर को कहाँ हम दे रहे हैं इनपुट, हम यहाँ देख सकते हैं दोनों ऑसिलेटर को ट्रांसमीटर में भी दे रहे हैं और रिसीवर में भी दे रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या है, ट्रांसमीटर का मिक्सर को दिए हम, ये क्या किया, अप कन्वर्जन, एक इनपुट एफ एस से कहाँ से, STALO से, दूसरा इनपुट I F कहाँ से है, COHO से। आप क्या कीजिए, जब हम यहाँ ब्लॉक डायग्राम समझा रहे हैं तो आप कॉपी पे अपना एक ब्लॉक डायग्राम बना लीजिए, तो उससे क्या होगा, आप एक बार फिर से देख लीजिएगा, ठीक है। तो अब क्या हुआ, हमारा एफ वन अप कन्वर्जन किया था, हमको एफ वन मिल गया F S plus I F. अब हमको जो ये सिग्नल मिला वो मॉडुलेट होकर और हाई पावर एम्पलीफायर का यूज करके हम इसको ट्रांसमिट कर दिया। अब जब ट्रांसमिट किए तो वहाँ पर हमको मूविंग टारगेट है, तो मूविंग टारगेट है तो Doppler effect आया। Doppler effect जैसे आया तो हमको क्या हुआ, चेंज इन फ्रीक्वेंसी होगा बाय एफ डी। इसको क्या कहते हैं, Doppler frequency शिफ्ट। तो ये किसकी तरफ मूव कर रहा है, रडार की तरफ या अपोजिट नहीं पता है, तो हम दोनों कंडीशन लेंगे। तो हमको जो चेंज इन फ्रीक्वेंसी होगा है एफ टू क्या है, F one plus minus F D. अब यही हमको क्या है, इको सिग्नल के रूप में रिसीव होगा, और ये किसको रिसीव होने के बाद इको सिग्नल कहाँ जाएगा, L N A low noise amplifier को। वो क्या करेगा, वीक इको सिग्नल को एम्पलीफाई कर देगा। अब इसका आउटपुट हमको कहाँ जाएगा, रिसीवर मिक्सर। रिसीवर मिक्सर का दो इन, दो इनपुट, एक तो एफ टू जो हमको एल एन ए से मिला, और दूसरा दूसरा हमको क्या है, जो हमको STALO से एफ एस मिल रहा है, ठीक है। तो हमको पता है कि रिसीवर हमेशा क्या करेगा, receiver mixer down conversion perform करेगा, तो दोनों को माइनस हो जाएगा। तो हमारा एफ टू क्या था, F one plus minus F D, F one क्या था, F S plus I F, तो हमको क्या मिल गया, F S plus I F plus minus F D, और माइनस दूसरा इनपुट क्या है, एफ एस, ठीक है। तो ये एफ एस एफ एस कट गया तो हमको क्या मिल गया, I F plus minus F D. अब हमको क्या है, रिसीवर मिक्सर का आउटपुट हमको मिल गया I F plus minus F D. अब रिसीवर एम टू का mixer I F plus minus F D हम एक दे रहे हैं फेज डिटेक्टर को, फेज डिटेक्टर को, और दूसरा इनपुट इसका क्या है, I F. ये कहाँ से आ रहा है, COHO ऑसिलेटर से, कोहेरेंट ऑसिलेटर से, ठीक है। तो अब ये क्या है, इसका आउटपुट क्या, फेज डिटेक्टर हम बताए आपको क्या होता है कि दोनों का फेज कंपेयर करता है। अगर दोनों दोनों का फेज डिटेक्टर का आउटपुट अगर दोनों सेम होता तो आउटपुट क्या होता है, जीरो होती है। यानी क्या पता करता है कि किसी तरह का फेज डिफरेंस नहीं आया, मतलब स्टेशनरी ऑब्जेक्ट से टकरा के लौटा है। और अगर जीरो नहीं है जिसका मतलब है क्या, टारगेट है मूव कर रहा है, ठीक है। इससे यहाँ हमको ये पता चल गया। उसके बाद इसका आउटपुट हमको कहाँ जाता है, Delay Line Canceller का। ये कहता है it mitigates the delay, तो जो डिले टकरा हमको मिल रहा है उसको मिटिगेट करता है, कम करता है। कम कैसे करता है, हम मानते हैं एक सिग्नल हमारा एस टी है, ठीक है, हमारा एक सिग्नल क्या है, एस टी। अब एस टी का जो सिग्नल है इसको हम डिले बाय टी लिए, तो अब हमको टी से डिले किए तो मतलब क्या टाइम में डिले होगा, तो जहाँ जहाँ भी टी होगा उसको हम रिप्लेस कर देंगे एस टी माइनस टी। इसको एम्पलीफाई किए तो एक इनपुट हमारा एस टी है, दूसरा input S T minus T है, तो हमको फाइनल आउटपुट क्या मिल जाएगा, एस टी माइनस टी। अब सपोज हम हम हमको जो डिले यहाँ का जो इनपुट है एस टी, एस टी क्या है, हमको फेज डिटेक्टर का आउटपुट, फेज डिटेक्टर का आउटपुट है तो हमको क्या है A C cos F D T plus phi होगा, क्योंकि फेज डिटेक्टर का आउटपुट हमको क्या मिल रहा है, एफ डी। अब देखे होंगे एफ डी ही मिला है हमको फेज डिटेक्टर का आउटपुट, क्योंकि जो फ्रीक्वेंसी शिफ्ट है हमको जो फ्रीक्वेंसी फेज डिटेक्टर का आउटपुट हमको क्या मिला, I F I F cancel होकर एफ डी मिल रहा था, तो हमको एफ डी मिल गया। हम ब्लॉक डायग्राम में भी एक बार देख लेंगे कि फेज डिटेक्टर का आउटपुट मिल रहा है कि नहीं एफ डी। तो हम यहाँ देख सकते हैं हमको फेज डिटेक्टर आउटपुट एफ डी मिल रहा है। तो अब क्या है, हमको फ्रीक्वेंसी का इनपुट क्या मिल रहा है, एस टी, ए सी मान देखो कॉन्स्टेंट है cos two pi F D T plus phi. अब क्या है, ये delay S T minus T क्या हो जाएगा, A C cos two pi F D T minus capital T plus phi. क्या है फ्रीक्वेंसी में चेंज और ये इसी कारण डिले। तो इन दोनों का सब्ट्रैक्ट का जो आउटपुट मिलेगा वो हमको क्या करता है, Delay Line Canceller का काम करता है और वो मिटिगेट करता है, यानी कम करता है डिले को, ठीक है। अब हमको क्या है, हम क्या हमको पता है कि जब भी मूविंग टारगेट होगा तो हम क्या करते हैं, Doppler effect लाते हैं। और Doppler effect, और हमको ये भी पता है जो Pulse Radar होता है, Pulse Radar मेनली क्या होता है, स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को, स्टेशनरी ऑब्जेक्ट टारगेट को डिटेक्ट करता है, ठीक है। लेकिन हम नॉन स्टेशनरी Pulse Radar का यूज करके नॉन स्टेशनरी कर रहे हैं, दोनों को कंबाइन इफेक्ट कर कर करके, लेकिन क्या वो अच्छे से कर पाता है ये हमको देखना है। क्योंकि Pulse Radar क्या है, वेव भेजा फिर वेट करेगा हियर करने के लिए, फिर वेव भेजा, वो कंटिन्यूस वेव नहीं भेज रहा, तो क्या वो कंटिन्यूस वेव नहीं भेज रहा है तो क्या कंटिन्यूस अच्छे से ट्रैक पा रहा है। तो इसमें दो एक प्रॉब्लम आता है Blind Speed. वो Blind Speed क्या होता है कि भले ही टारगेट मूव करा लेकिन वो हमको प्रतीत क्या होगा, स्टेशनरी है, भले नॉन स्टेशनरी टारगेट, लेकिन हमको क्या लगेगा कि स्टेशनरी है। वो कब कब लगता है, पहला क्या है, ये है Delay Line Canceller का आउटपुट, ठीक है। तो यहाँ देखिए zero one by T P, या कह सकते हैं one F P, two by two P, two F P, three by T P, three F P, यानी N multiple of F P. इस पे क्या है, इसका स्ट्रेंथ बहुत जीरो है, बहुत कम है, एकदम जीरो है। तो यहाँ पर वो उसको मानता है कि यूनि या तो यूनिफॉर्म इस यहाँ पर ये क्या मान रहा है कि इसका स्पीड ही नहीं है, भले ये हल्का ये मूव कर रहा है, परंतु इस जगह पे इस टाइम पीरियड पे वो क्या मानता है कि इसका स्पीड ही नहीं है, ठीक है। और स्पीड नहीं है ये मानने से उसको इसको उसको क्या अपेयर क्या होगा, स्टेशनरी अपेयर होता है, नॉन स्टेशनरी है पर हमको मिल रहा है स्टेशनरी। दूसरा क्या है कि हम हम क्या है पल्स भेजे और वेट किए। अब जब हम पल्स भेजे और वेट किए तो हमको जो इको यहाँ मिला, फिर यहाँ मिला, यहाँ मिला, तो ये जो देखिए ये हमेशा टू पाई का डिफरेंस है, ठीक है। और जो हमारा टारगेट है मूव कर रहा है यूनिफॉर्म स्पीड से, और जब हम पल्स भेज रहे हैं और डिटेक्ट हो रहा है कितना इंटरवल में, टू पाई का इंटरवल में, एग्जैक्ट टू पाई का इंटरवल में जब भी डिटेक्ट होगा तो उसको क्या लगेगा कि नहीं ये आसपास ही कुछ चीज़ है जिससे टकरा रहा है, क्योंकि एग्जैक्ट सेम टाइम पे हमको हमेशा टू पाई का डिफरेंस पे ही हमको मिल रहा है। तो इससे क्या है, वो स्टेशनरी नहीं है लेकिन वो प्रतीत क्या होगा, स्टेशनरी है। तो इसको हम बोलते हैं blind speed. Blind speed calculate करने का फॉर्मूला होता है V blind equal to N into lambda by two upon P I P R I, pulse repetition interval. Lambda क्या होता है, सी बाई एफ। अब हमको क्या है, फर्स्ट Blind Speed करना है तो एन का वैल्यू वन रखते हैं, हमको क्या मिलेगा, lambda by two P R I. अब हमको सेकंड ब्लाइंड स्पॉट ट्रीट करना है तो हमको क्या टू रख देंगे, एन का value two P R I, two two cut जाएगा लैम्डा बाई उसी तरह थ्री लैम्डा बाई टू, इस तरह से हम एनथ Blind Speed कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मतलब रडार से एम टी आई से हम मूविंग टारगेट को डिटेक्ट कर रहे हैं, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है blind speed. That's all for today, thank you for watching this video. Hope आपको ये लेक्चर अच्छे समझ में आ गया होगा। फिर भी किसी को किसी भी तरह को डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर के लिए मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।